नमस्कार M V health tips channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें एंड शेयर करें, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसी टिप्स, ऐसी जानकारी लेकर आते हैं जो आपके लिए जाना बेहद इंपॉर्टेंट और आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक साबित होते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास। आज की वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे उपाय बताने जा रहे हैं जो आपके लिए जानना बेहद इंपॉर्टेंट और आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। तो दोस्तों, कहा जाता है कि बैंगन कई लोग नहीं खाते हैं या बैंगन बेगुन होता है। तो दोस्तों, आप बिल्कुल गलत हैं। जी हाँ दोस्तों, कुछ लोग यह भी कहते हैं कि बैंगन उन्हें अच्छा नहीं लगता। कुछ लोग मानते हैं कि बैंगन देखने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। पर दोस्तों, आज हम आयुर्वेदिक के ऐसे कुछ उपाय के ज़रिए हम आपको कुछ बता रहे हैं कि स्वास्थ्य के लिहाज से बैंगन कितना फ़ायदेमंद होता है और यह अनेक फायदों से भरपूर होता है। अच्छी बात तो यह है कि अगर आप चाहें तो आप इसे घर के गमले में भी उगा सकते हैं, वो भी बहुत आसानी से। बैंगन के फायदे बहुत ही ज़्यादा अच्छे और अनदेखे रहे हैं, लेकिन जब आप इसके फायदों के बारे में सुनेंगे तो आप एकदम चौकस रह जाएँगे। जी हाँ दोस्तों, पोषक तत्व का खजाना है बैंगन। बैंगन में बहुत से ऐसे पोषक तत्व मौजूद होते हैं जो दूसरी किसी सब्ज़ी में नहीं मिलते। बैंगन को लेकर सबसे बड़ा फायदा यह है कि वह काफ़ी आसानी से मिल जाता है और इसमें बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। जी हाँ दोस्तों, आप ऐसी सब्ज़ी को अपने भोजन में ज़रूर शामिल कीजिए। यह कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को भी बिल्कुल ठीक रखता है। बैंगन खाने से कोलेस्ट्रॉल का स्तर कम बना रहता है। बैंगन में पोटेशियम व मैग्नीशियम की बहुत ज़्यादा अधिक मात्रा होती है, जिसकी वजह से कोलेस्ट्रॉल का स्तर बढ़ने नहीं पाता। प्रतिरोध क्षमता को बढ़ाने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। बैंगन में विटामिन सी पाया जाता है, जो संघर्ष को दूर करने में कारगर होता है और साथ ही यह रोग प्रतिरोध क्षमता को बढ़ाने में काफ़ी फायदेमंद होता है। दांत के दर्द में भी काफ़ी फायदेमंद होता है बैंगन। बैंगन का रस का इस्तेमाल कर दांत दर्द में निरोध का काम कर सकती है। इसके रस से दांतों के दर्द में आराम मिलता है। साथ ही इसकी जड़ का इस्तेमाल करने से अस्थमा रोकथाम से भी नहीं होता। वज़न को भी कम करता है बैंगन। बैंगन कैलोरीज जलाने का काम करता है। साथ ही यह फाइबर से युक्त होता है। बैंगन से बनी कुछ भी चीज आपके लिए भारीपन महसूस होती है, जिसकी वजह से सा कम खाना खाता है। ऐसा वज़न कम करने के लिए आपका ये एक अच्छा आहार है। जी हाँ दोस्तों, जिन लोगों का वज़न बढ़ रहा है वो आज से ही बैंगन खाना स्टार्ट कर दीजिए। बैंगन के अनेक फायदे हैं। तो दोस्तों, देखा आपने बैंगन के कितने सारे फायदे मैंने आपको बताए हैं। तो आप भी बैंगन का इस्तेमाल कर सकते हैं और आप भी बैंगन को अच्छी तरह से अपने डेली आहार में लेना स्टार्ट कर दीजिए। तो दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें एंड शेयर करें और मेरे इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि हमें ऐसे ही वीडियोस बनाने की प्रेरणा मिलती रहती है।